भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश की सहकारी समितियों में खाद की किल्लत के लिए राज्य शासन को जिम्मेदार ठहराया है। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने आज रायपुर में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि खाद समितियों में ही उपलब्ध नहीं है, जबकि बाजार में प्रचुर मात्रा में खाद उपलब्ध है।
पूरे पूरे प्रदेश में सबसे बड़ी जो जो समस्या अभी है वो खाद और बीज को लेकर के है। लगातार किसान इस बात को उठा रहे हैं, लगातार इस बात को हम लोग उठा रहे हैं कि बोनी का समय समाप्त हो रहा है, रोपाई का समय आ गया है और अभी भी सोसाइटी में खाद की उपलब्धता नहीं है। अलग अलग जगह किसान प्रदर्शन कर रहे हैं। कल धमतरी में बड़ा प्रदर्शन हुआ है, कलेक्ट्रेट को घेराव कर लेकर के। राजनांदगांव में जो प्रकार प्रदर्शन हुआ है और पूरे प्रदेश में कमोबेश में यही स्थिति है। बाजार में खाद उपलब्ध है, लेकिन आखिर सोसाइटी में क्यों उपलब्ध नहीं है, इसके जवाबदारी किसके ऊपर है?
श्री कौशिक ने कहा कि बीते पंद्रह वर्षों में सोसाइटियों को खाद संकट का सामना नहीं करना पड़ा था। उन्होंने कहा कि ये सरकार की जिम्मेदारी है कि सोसाइटियों में खाद बीज की उपलब्धता सुनिश्चित हो।